Hello my friends, welcome to my channel cook with Payal. और आज मैं आप लोगों के संग शेयर करने वाली हूँ सोया malai chaap की रेसिपी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में, जिसे आप लच्छा पराठा, नान, रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसके लिए हमें क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए और क्या रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मिक्सर जार में हम लेंगे कुछ अदरक के टुकड़े, लहसुन की कलियाँ और साथ ही में इसमें हम दो या तीन हरी मिर्ची ले लेंगे अपने स्पाइसी के अकॉर्डिंग, जितना आपको स्पाइसी चाहिए। कुछ हरा धनिया हम लेंगे, साथ में इसमें काजू के पीसेस हम डालेंगे लगभग छः से सात और दही डाल देंगे हम दो बड़े चम्मच और इसको एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट इसकी रेडी कर लेंगे। सोया चाप को मैंने निकाल लिया है और इसकी स्टिक निकालने के बाद हम इसको बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग जितनी बड़ी पीसेस आपको चाहिए उस हिसाब से आप इसको कट आउट कर लीजिए इस तरीके से। और इसके बाद हम इसको मैग्नेट करेंगे मसालों के साथ और जो अभी हमने पेस्ट रेडी किया है ना वो भी हम इसमें ऐड करेंगे। तो बिल्कुल पहले पेस्ट आप रेड रेडी कर लीजिए। तो सोया चाप को डाल देते हैं एक बाउल में और जो हमने पेस्ट रेडी किया है उसको हम इसमें डाल देते हैं। अब साथ ही में हम इसमें मसाले भी ऐड करेंगे। इसमें हम डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक सबसे पहले और इसके बाद हम इसमें कुछ गरम मसाले डालेंगे। गरम मसाला आप इसमें ऐड कर लीजिए लगभग दो बड़े चम्मच। धनिया पाउडर हम इसमें एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे। इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे दही, एक से दो बड़े चम्मच दही आपका गाढ़ा होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और कश्मीरी मिर्च इसमें हम ऐड करेंगे जो एक इसको बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर देंगे जब हम इसको फ्राई करेंगे। और साथ ही में दो से तीन बड़े चम्मच इसमें हम मलाई ऐड करेंगे, फ्रेश क्रीम। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, काफ़ी अच्छे से कोट कर देना है आपको सारे ही आ, सोया चाप को इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने फ्रोज़न वाले सोया चाप यूज़ किए हैं। अगर आपने आ, बिल्कुल ड्राई वाला यूज़ कर रहे हैं तो उसको आप बॉयल करने के बाद ही इस तरीके से मैग्नेट करिएगा। तो ये मैग्नेट होने के लिए हम रख देते हैं लगभग आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद हम इसको निकालेंगे और सेलो फ्राई करेंगे। तो बिल्कुल कम तेल में हम इसको निकाल निकाल के इस तरीके से फ्राई कर लेते हैं। दोनों ओर से हमें इसे अच्छे से सेक लेना है, काफ़ी बढ़िया इसका कलर आ जाएगा। तो जब तक ये हमारा सोया चाप फ्राई हो रहा है, एक साथ हम इसकी जो ग्रेवी है उसकी भी तैयारियां कर लेंगे। तो बिल्कुल एक पैन में मैंने ये सारे सोया चाप ऐड कर दिए हैं फ्राई होने के लिए। और फ्राई जब तक हो रहा है तब तक हम अपने मसाले बिल्कुल ग्रेवी की तैयारी करते हैं। पैन हम चढ़ाएंगे, पैन में थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है, दो तीन गरी हरी मिर्ची डालेंगे, लंबे कटे हुए प्याज ऐड करेंगे।
और थोड़ा सा सौदे करेंगे इसे। और कुछ शिमला मिर्च के भी लंबे लंबे पीसेस मैंने काट के रखे हैं, उसको ऐड करेंगे। बीच बीच में आप अपना सोया चाप बिल्कुल उलट पुलट के इस तरीके से बिल्कुल फ्राई कर लीजिए। देखिए कितना अच्छा कलर और टेक्सचर आया है इसमें। और हमारा प्याज भी काफ़ी अच्छे से भुन गया है इसमें। मैंने लंबे कटे हुए शिमला मिर्च ऐड कर दिए हैं और इसे भी हम थोड़ी देर तक भुनेंगे। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है। काफ़ी अच्छा कलर आ रहा है हमारे सोया चाप का भी, जो मैं बिल्कुल अदर साइड फ्राई कर रही हूँ। तो ये भी हमारा रेडी हो गया। बिल्कुल देखिए प्याज और शिमला मिर्च बिल्कुल फ्राई होके। ये टेक्सचर बहुत ही अच्छा लगता है सोया चाप अगर आप बना रहे हैं मसाले वाली या फिर मलाई वाली, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। और सोया चाप का देखिए कलर बहुत ही अच्छा आया है, एकदम गोल्डन हो चुका है, बिल्कुल क्रिस्प हो चुका है ये। और इसी तरीके से आपको एकदम क्रिस्प कर लेना है इसको दोनों ही साइड से, तभी ये फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा आपकी ग्रेवी में। तो इस तरीके से मैं उलट पुलट कर दोनों तरफ से इसको क्रिस्प कर ले रही हूँ। और देखिए कलर बहुत ही अच्छा आया है एकदम हमारे सोया चाप का। तो ये हो गया रेडी। और चलिए अब अपने चलते हैं ग्रेवी की तरफ। और यहाँ पे हमारे प्याज शिमला मिर्च बिल्कुल देखिए भुन रहे हैं, काफ़ी अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं। अब जो ये हमारे बाउल में जो मसाले बचे थे ना, जिसमें हमने अपने सोया चाप को मैग्नेट किया था, वो हम सारा इसी में डाल देंगे, क्योंकि हमने इसको निकाल निकाल के सोया चाप फ्राई किया है। तो वो सारा जो मसाला बचा हुआ है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें हम एक से डेढ़ कप पानी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी ऐड करेंगे इसमें, जो एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर एनहेंस करके देंगी हमारे सोया चाप बिल्कुल मलाई को। और एक बाउल हम इसमें मलाई फ्रेश क्रीम डालेंगे, आप घर का भी मलाई यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा कलर और टेक्सचर आ गया है हमारी ग्रेवी का भी। एक बॉयल आने देंगे, उसके बाद हम इसमें अपनी सारे सारे जो सोया चाप हैं उसको ऐड करेंगे धीरे धीरे। तो जो हमारे सोया चाप फ्राई होके रेडी हैं उनको हम इसमें ऐड कर देते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है हमारे सोया चाप का, और मैग्नेट करने के बाद इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आ गया है। आप बिल्कुल एज इट इज़ भी इसको फ्राई करके भी खा सकते हैं। वैसे भी ये बहुत ही अच्छा लगता है, बिल्कुल चटनी के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं, बहुत ही यमी लगता है। और ग्रेवी के साथ तो बात ही निराली है, बहुत ही यमी लगता है। बिल्कुल नान रोटी, तंदूरी रोटी, किसी भी चीज़ के साथ आप इसको सर्व करिए, बहुत ही अच्छा लगता है। और बिल्कुल डेली रूटीन के खाने से जब हम बोर हो जाते हैं तो इस तरीके की बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल वेज अगर आप घर पे बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए हमारे सोया malai chaap बन के रेडी हो गया है। तो इसको फटाफट से कर देते हैं सर्व और आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मैंने इसे लच्छे पराठे के साथ सर्व किया है, साथ ही में कुछ ऑनियंस और बिल्कुल ग्रीन चिलीज़ भी ऐड किए हैं। तो देखिए देखने में लग रहा है ना यमी और बहुत ही सॉफ्ट और बढ़िया टेक्सचर आया है हमारे सोया malai chaap का। तो चलिए फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ।